Hello friends, welcome to my YouTube channel. और देखिए बारिशें बहुत अच्छे से आ गई हैं और हालांकि गर्मी अभी भी बहुत ज़्यादा है, यानी कि ह्यूमिडिटी है, लेकिन प्लांट्स के लिए बहुत बेटर टाइमिंग है। बहुत अच्छे से इस समय आप प्लांट्स लगा सकते। देखिए इस साल आप ये काम करेंगे तो नहीं तो फिर आपको नेक्स्ट ईयर करना पड़ेगा। देखिए हमारे आसपास बहुत सारे प्लांट लगे हुए हैं। मैं आज ऐसे वो वीडियो शेयर कर रही हूँ कि ना फ्री में भी अपने लिए ना Fruit Plants तैयार कर सकते हैं। तो देखिए Airlayring का मेथड होता है, उस Airlayring से मैं आप कुछ प्लांट्स आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत ईजीली उन पर Airlayring हो जाती है और प्लांट्स भी डेवलप हो जाते हैं। यानी कि बहुत सारे जो नर्सरी वाले होते हैं आजकल मैक्सिमम Airlayring के मेथड से जो है प्लांट्स रेडी किए जाते हैं। लेकिन उसके लिए आपको जो कुछ चीज़ें करनी होगी ना वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। जैसे कि मैं प्लांट्स आपके साथ बताऊँगी कि इन इन प्लांट्स पर आप Airlayring करें। और साथ ही साथ है ना आपको एक काम और करना होगा, आपको प्लांट्स अपने आसपास का जो एरिया है ना उसे आपको देखना होगा कि कुछ प्लांट्स जैसे कि हमारे आसपास बहुत अच्छे Fruit Plant लगे हुए होते हैं, उनमें बहुत अच्छी फ्रूटिंग होती है, उन पर जो है आप उन प्लांट पर Airlayring कर सकते हैं और अपने लिए इन बारिशों में Fruit Plant रेडी कीजिए। देखिए फिर बारिश चली जाएगी तो ये काम प्रोसीजर नहीं होगा, बारिश के दिनों में प्रोसेस बहुत अच्छे से होता है। तो चलिए हम कुछ Fruit Plant शेयर करते हैं आपके लिए और कौन-कौन से Fruit Plant हैं जिन पर आप Airlayring कर सकते हैं। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। कि फ्रेंड्स सबसे पहले जो है ना आप अमरूद का प्लांट देखिए, अमरूद के पौधे, लेकिन आप एक चीज़ नोटिस ध्यान रखना थोड़ा सा कि जो भी प्लांट्स पर आप Airlayring कर रहे हैं ना उसकी ब्रांच बिल्कुल नई नहीं होनी चाहिए। नई से मेरा मतलब है जैसे कि ये ये ब्रांच है, जैसे कि ये ब्रांच नहीं होनी, कच्ची ब्रांच नहीं होनी चाहिए, लगभग एक साल पुरानी ब्रांच। देखिए मैं जैसे कि आपके साथ चीज़ें भी शेयर करूंगी कि आपको किन बातों का ध्यान रखना है। एक साल पुरानी ब्रांच है, थिकनेस थोड़ी सी उसकी अच्छी हो, ऐसा नहीं हो कि बिल्कुल पतली सी ब्रांच हो, तो थिकनेस थोड़ी ठीक हो और साथ ही एक साल पुरानी ब्रांच पर आपको Airlayring करनी है। जैसे कि मेरा भी अमरूद का प्लांट है ना, ये मेरा पाँच से छः साल पुराना है और मैंने इस पर Airlayring करके इसका प्लांट तैयार भी किया था और बहुत अच्छे से उसमें जो है फ्रूटिंग, जैसे कि हम ग्राफ्टेड पौधा लेते हैं या हम नर्सरी से Airlayring वाला प्लांट लेते हैं उस पर तुरंत फ्रूटिंग आ जाती है, सेम प्रोसेस इस पर भी होगा। तो अमरूद है, इस पर आप Airlayring कर सकते हैं। बस आपको ये देखिए जब भी आप किसी प्लांट पर Airlayring कर रहे हैं तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी, मदर प्लांट अच्छा होना चाहिए। यानी कि हम कोई भी प्लांट तैयारी कर रहे हैं तो उसका जो फ्रूटिंग के लिए जो मदर प्लांट हमारा है वो बेस्ट वैरायटी का सिलेक्शन करिए, उस पर आप कर सकते हैं। यानी कि आप अमरूद के पौधे पर Airlayring कर सकते हैं। देखिए हालांकि Airlayring इसकी जो है ब्रांचेज होती है, यहाँ से एक ब्रांच को हम सेलेक्ट करके उसको हटा के करते हैं। तो इसका वीडियो भी मैंने शेयर किया हुआ है कि नींबू के पौधे पर मैंने Airlayring की थी और उसका वीडियो मैंने डाला हुआ है। तो आप अमरूद के पौधे पर Airlayring कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आपने इस समय Airlayring की बीस से पच्चीस दिन में इस समय आपका पौधा तैयार हो जाएगा। मदर प्लांट पर फ्रूटिंग हो रही है उसी पर Airlayring करनी है, तभी आपके फ्रूट लगेंगे। अगर आप सोच रहे हैं कि ये फ्रूटिंग जिस पर नहीं आ रही है और आप उस पर भी करेंगे तो उस पर फ्रूटिंग नहीं आ पाएगी। तो बस इन थोड़ी थोड़ी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है।
और फ्रेंड्स, एक प्लांट है कस्टर्ड एप्पल, इस पर भी आप Airlayring कर सकते हैं। देखिए जैसे कि ये मेरा पौधा है, इस तरीके की ब्रांचेस का आप सिलेक्शन कीजिए और उस पर भी कर सकते हैं। प्लांट में जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है शहतूत का पौधा। आपने देखा है कि मेरे शहतूत के पौधे पर कितनी अच्छी जो है फ्लावरिंग होती है, बहुत ज़बरदस्त फ्रूटिंग होती है। इसको भी आप Airlayring से रेडी कर सकते हैं। मैं भी कोशिश अभी मैं इस पर नहीं करूँगी क्योंकि देखिए मेरे इस पौधे को ना सिर्फ एक साल हुआ है, तो अभी जब नेक्स्ट ईयर मेरा आएगा तो इस पर मैं ट्राई करूँगी। अमरूद का पौधा देखिए मेरा पुराना है, नींबू मेरा पुराना है, तो उन पर मैंने Airlayring की है। एक चीज़ और भी आपको ध्यान रखनी है, ऐसा नहीं है कि मान के चलिए आपने नर्सरी से कोई पौधा मंगा लिया, जैसे कि मेरा यही मेरा प्लांट है और इस पर हम Airlayring कर दें तो वो गलत होगा। इससे हमारा ये वाला जो प्लांट है ना ये भी डैमेज होने का चांसेस बढ़ जाते हैं। मेन चीज़ ये होता है कि जो गमले में पौधा होता है ना, देखिए ज़मीन में लगा हुआ पौधा और गमले में लगे हुए पौधे की थोड़ी सी अलग चीज़ें होती है, क्योंकि जब आप गमले में पौधा लगा रहे हैं तो देखिए ज़मीन में अगर ये पौधा लगा हो तो बहुत बुशी हो जाता अब तक ये, लेकिन गमले में हम इसे मेंटेन करके रखते हैं। तो इसलिए आप, मैं जैसे कि इस पर नेक्स्ट ईयर जो है इस पर Airlayring करूँगी, तो किसी भी नए पौधे पर अगर आपने मान के चलिए गमले में कोई Fruit Plant लगाया है और अभी वो एक साल ही पुराना है तो उस पर Airlayring ना करें। जैसे कि मेरे अमरूद के पौधे हैं उस पर मैं Airlayring अभी नहीं करूँगी। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखिए, वरना आपको लगेगा कि मैंने कहा कि आप Airlayring करिए और आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। नेक्स्ट प्लांट जो मेरा है ये अनार है। अनार की सुपर भगवा वैरायटी अगर आपको कहीं भी मिलती है या कांधारी अनार मिलता है तो उसकी, क्योंकि इनके थोड़े से ना सीड्स भी अच्छे हैं और चीज़ों का अच्छा रिजल्ट्स हैं। आप अनार देखिए और इनका मैं आपको ओपन करके भी दिखाऊंगी, तो जब मेरी इसकी हार्वेस्टिंग करूँगी तो इसको भी आप Airlayring कर सकते हैं। मैं इस बार सोच रही हूँ कि अभी थोड़ी फ्रूटिंग हो रही है तो मैं इसके साथ ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं कर रही हूँ, तो इस तरीके की एक ब्रांच पर इस पर Airlayring करके मैं भी इसका एक पौधा तैयार करने की कोशिश कोशिश करूँगी, क्योंकि इसकी अगर हम कटिंग लगाते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा टाइमिंग लेगा, लेकिन अगर हम Airlayring का मेथड अपनाते हैं तो थोड़ा सा जल्दी फ्रूटिंग पर पौधा आता है। तो अनार के पौधे को भी जो है आप Airlayring कर सकते हैं। जैसे कि ये संतरे का पौधा है, अभी तो आप देख रहे हैं मेरा पौधा बहुत छोटा है, अभी मैंने रिसेंटली इसे मंगवा के लगवाया था, तो अभी तो इस पर कोई Airlayring नहीं होगी। हाँ, नेक्स्ट ईयर जब इसमें फ्रूटिंग हो जाएगी, अभी मेरे अभी इसमें फ्रूटिंग भी नहीं हुई है क्योंकि मैंने अभी से लगाया था। और दूसरा वैसे ये ग्राफ्टेड पौधा है, बट अगर ये अच्छे से बुशी हो गया, जैसे कि मेरे किन्नू का पौधा है, आप देख रहे हैं ये किन्नू का प्लांट है और इस ये काफ़ी बुशी हो गया, बट इसमें अभी फ्रूटिंग हो रही है, तो मैं इसके साथ कोई छेड़छाड़ अभी नहीं करूँगी क्योंकि इसकी ऑलरेडी एक ब्रांच मेरी टूट गई थी। वरना किन्नू के जैसे कि ये ब्रांचेस देखिए, इस तरीके की अगर ब्रांच में भी हम करेंगे, पुरानी ब्रांचेस में इस तरीके से हम इस पर Airlayring करेंगे तो बहुत अच्छे से हो जाती है। किन्नू का प्लांट Airlayring से बहुत अच्छे से आप रेडी कर सकते हैं।
इसी तरीके से नागपुरी जो मेरे संतरे का पौधा है तो इसकी भी अच्छे से Airlayring हो जाती है। आप इस पर भी जैसे कि अगर आपके आसपास लगा है ऑरेंज का प्लांट तो वहाँ पर आप कर सकते हैं। देखिए मेरा भी ये पौधा पुराना है, मैंने कि बहुत सारे प्लांट्स मेरे ऐसे हैं जो मेरे अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा है, बहुत बुशी नहीं है अभी। ये माल्टा का प्लांट है, इस पर भी Airlayring बहुत आसानी के साथ की जा सकती है। तो आप ये सारे काम कर सकते हैं। जैसे कि करौंदे का पौधा होता है, जनरली घरों में लगा हुआ मिलता है, आसपास आप देखेंगे आपके, तो उस पर भी आप Airlayring करेंगे तो उसका सबसे अच्छा इफेक्ट क्या आता है कि जल्दी से फ्रूटिंग पर आएगा। आप Airlayring करते हैं, कटिंग से लगाते हैं और बीज से लगाते हैं तो उसमें टाइमिंग लगती है। बीज से तो देखिए करौंदे का पौधा तैयार हो जाता है, दो साल बाद उसमें फ्रूटिंग भी आ जाती है। बट अगर आप Airlayring उस पर कर देंगे तो और जल्दी से आपको जो है रिजल्ट मिलेंगे। फ्रेंड्स, मैंने कुछ प्लांट्स आपके साथ शेयर किए हैं कि इनको आप Airlayring से के मेथड से रेडी कर सकते हैं, लेकिन वही आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। जो भी आप प्लांट्स जिस पर आप Airlayring करें वो थोड़ा सा पुराना हो, यानी कि ऐसा ना हो कि गमले में आपने कोई पौधा लगाया है और अभी साल भर का पौधा है और आप उस पर Airlayring कर दें, वो गलती ना करना, उससे आपका जो मदर प्लांट है वो भी ख़राब हो जाएगा। साथ ही साथ आपको एक काम ये करना है कि जिस भी प्लांट का आप सिलेक्शन कर रहे हैं उस पर ऑलरेडी फ्रूटिंग हो रही है, यानी कि जिस भी प्लांट पर आप Airlayring करेंगे वो उस पर ऑलरेडी फ्रूटिंग हो तभी आप उस पर करें। पौधे की स्पीशीज़ का ध्यान रखें, यानी कि उस पर फ्रूटिंग बहुत अच्छे से हो रही हो। इसी तरीके से आप अंजीर पर भी कर सकते हैं। अंजीर की तो देखिए वैसे कटिंग भी लग जाती है, आप नहीं भी करेंगे उसकी कटिंग लाकर लगाएंगे तब भी लग जाती है। अंगूर है, अंगूर पर भी आप कर सकते हैं, जैसे कि अंगूर की कटिंग भी लगा सकते हैं और अंगूर पर Airlayring भी कर सकते हैं। Airlayring से कि और जल्दी फ्रूटिंग आती है। तो ये सारे काम आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपके साथ ये प्लांट शेयर किए। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.